आज मैं आपको जदा राइस की रेसिपी सिखाने चा रही हूँ रमदान स्पेशल हम एक नियू रेसिपी सीखेंगे उसके रहे हम इंग्रीडियंट्स चेक कर लेते हैं इंग्रीडेंट्स में मैंने लिया है देट कप चाफली इनको 2 वंटे पहले भी वो दिया था और इनका पानी निकालकर अब रख लिया है शाथ में मैंने लियी है एक कप चीनी या साधनसार चीनी 3 तेबल स्पून देशी घी कलर लिया है मैंने एक पिंच ऑरेंज कलर ₹ cup धूदढ़, पिस्ता दो टेबल स्पून चौप करे हुए फ्री टेबल स्पून तूटी फ५ोटी फ्री टेबल स्पून बदाम चौप करें हुए भी ऐफ आप नारियल को रंबा-रंबा शी चौप करें हुए भी प्रिस्पून नार्यस बंसी कॉटर सो हुए पाद से चार कप पानी ले लिया और गरम करने के लिए रख दिया है यह देखिए कलर अच्छी तर чув नीज़ ज़गा है और जम पानी क पाच मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारे चावल हाफ बॉइल हो चुके हैं अब हम इनको अलग साइड में रख देंगे क्लेम बंद कीजिए और इसको साइड में रख दीजिए अब आप एक दूसरी कढ़ाई लीजिए या फिर जिसके अंदर आप बनाना चाहते हैं वह ब दाले और इसको कुछ सेकंड के लिए भून लीजिए इलाइची और लॉं के अच्छी कुछबू आने लगी है उस चाहिम पर आप इसके अंदर सारे ड्राइ फ्रूट्स आप लीजिए साथ में बादाम पी और साथ में नार्यत और इनको भी लो फ्लेम पर एक नर्स तक भ चलनी ले लिए जिसके अंदर में चावल को स्ट्रेंड करूंगे और अब हम चावल इसके अंदर डाल देंगे बहुती साथानी से गरम चावल है एकदम यह देखिए चावल चंद चुकी है इनको हम इसी तरह से छोड़ देंगे और अब ड्राइ फ्रूट्स को चेक ही देखिए चीनी हमारी अच्छे तरह से मैल्ट हो चुकी है इस तरह से आप चेक कर सकते हैं ऑफ चीनी मेल्ट होने के बाद इसके अंदर चावल चाण के रखे यह देंगे बहुत ही सावधानी से अ बबात इसको घूटी अनदर फ्रूटी दाल दिजे और इसको बहुत ही मिक्स कर लीजिए चावल तूटना नहीं चाहिए इसने बहुत हलकी हाथों से आपको इसको अलटना पलटना है अब इसे कवर करके पाच मिनट इसी तरह से छोड़ दीजिए जो हमारा बचावा कच्छा राइस होगा को अच्छी तरह से पक्चाएगा तरह इन्स नट हो चुके हैं चेक कर लेंगे यह देखिया अच्छी तरह से हमारा बीजिक्स का है और अब चावाल देखने से उना ही वद करके हैं इसरे अकरी ऊक्राइश कर देखिये जरदा राहा कहाने के अन्लाएस हो है आपको मेरी निखेड मेरी निखे र मैं सेंऀने की जिन कार श्रीम को स miejक रखी, रूप आपको मेरी स्वीठ डिश्र पसंद रही है. लीखाको मेरी निखेड रहेLove, मटार्श मुँण चैहे ठाइने, झाल झाल